आज हम Snapdeal ट्राई करने वाले हैं और मुझे earphone चाहिए था वैसे भी, तो मैं सोचा कि Snapdeal में थोड़ा ट्राई करूं इस बार। ज़्यादातर यूजुअली मैं फ्लिपकार्ट से बाय कर लेता था, पर देखते हैं। वैसे Snapdeal भी काफ़ी अच्छा ऐप है। एक सौ उनहत्तर की पहला रिजल्ट 3.9 रेटिंग के साथ 741 रेटिंग मिला है और 60 लोगों ने रिव्यू दिया है। चेक करते हैं इसकी डिटेल्स और इसकी रिव्यूज़, उसके बाद हम इसको ख़रीदने वाले हैं। स्टैंडर्ड से earphone है, इन ईयर की डिज़ाइन में आता है और इसमें volume button भी आता है। हाँ, इसमें सच में दो volume button है, प्लस और माइनस आप देख सकते हैं इसकी बटन्स, और इसके साथ भी इसमें एक्शन बटन भी आते हैं। बाकी सारे स्टैंडर्ड सब फीचर्स आते हैं। Ten M M dynamic driver, एक metre length, three point five M M audio jack जो हमें चाहिए था। डिज़ाइन काफ़ी स्टैंडर्ड सा है, इन ईयर की डिज़ाइन है और इसकी वारंटी अगर आपके एरिया के अंदर NBOX की कोई सर्विस सेंटर होता है तभी ये किसी काम का है। मेरे हिसाब से वारंटी को आप ध्यान देना नहीं चाहिए। 170 का अगर earphone आपको अच्छा मिल जाए वही काफ़ी बड़ी बात है। चलिए देखते हैं इसकी इमेजेस और रिव्यूज़। रिव्यूज़ मुझे काफ़ी हद तक डिसेंट लगा। इमेजेस और रिव्यूज़ को देखते हुए मुझे अच्छा लगा। और चलिए देखते हैं, ख़रीद के देखते हैं कैसे आता है ये वाला earphone. ये वीडियो बिल्कुल भी पेड रिव्यू नहीं है। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप ले सकते हैं, अगर नहीं लगता है तो आप मत लीजिए। बस वीडियो को देखिए, अगर अच्छा लगता है तो लाइक भी कर सकते हैं। इसकी सारी डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लिंक भी दे दूंगा। पता नहीं इसकी प्राइस भी चेंज हो सकते हैं जब वीडियो आप देखें। एक बार ये earphone डिलीवरी हो जाए मेरे पास तो इसका मैं कम से कम एक महीने इस्तेमाल करूंगा, उसके बाद इसकी जो रिव्यू वीडियो मैं डालने वाला हूँ। मैं इसका गिव अवे तो करना नहीं चाहता क्योंकि ये काफ़ी कम प्राइस है, पर आप कमेंट कर सकते हैं।
ये है NBOX की जो पैकेजिंग पैकेजिंग आपकी, आप इसकी हालत देख सकते हैं, ये इतना कुछ खास नहीं है, पर हाँ आ, मेरे तक earphone अच्छी तरह से पहुंच गया था और एक सौ उनहत्तर रुपये में मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर, कर भी नहीं सकता। हालांकि ये पैकेज अगर पूरा सही तरीके से आता तो काफ़ी क्यूट सा लगता, पर हाँ अभी भी ठीक है। इस वीडियो के लिए मैंने इसको <laughs> संभाल के रखा था, अब मैं इसको फेंक दूंगा। <laughs>
ये है NBOX earphone, NBOX की ब्रांडिंग के साथ ये आता है। ये देख सकते हैं आपके लिए, आ, मैं दिखा देता हूँ।
तो ये है 3.5 पॉइंट mm ऑडियो जैक और ये स्ट्रेट पॉइंट के साथ आता है, ये एल शेप की तरह नहीं आता है। इसके बाद यहाँ पे आता है इसका वी शेप, ये पूरा का पूरा वी शेप आता है और इसकी सेम लेंथ जो है वी शेप वाला लेफ्ट एंड राइट। इसमें जो खास बात यह है कि ये आता है एक वॉल्यूम रॉकर बटन के साथ, आप देख सकते हैं nbox की ब्रांडिंग, प्लस माइनस बटन आप देख सकते हैं, ये दोनों तरफ दोनों volume button होता है। और ये जो nbox की ब्रांडिंग जहाँ पे है ये वहां पे माइक और एक्शन बटन जो कॉल बटन है वो है। इसके साथ इसमें एक ईयर हुक दिया गया है। ये ये तो ईयर हुक नहीं है, ये एक वायर हुक है जिसमें आप वायर को हुक कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपका ये हमेशा झूलता रहता है तो आप इसके अंदर इसको टैग करके देखिए, तो इसको थोड़ा एकदम टाइट कर सकते हैं जब भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद ये है वी शेप जहाँ पे ये वायर स्प्लिट हुआ है और इसकी आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा व्हाइट कलर का earphone है। इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छा लगता है, ये डेफिनेटली एवरेज क्वालिटी बिल्कुल नहीं लगता। और मैं आपको दिखा देता हूँ इसका जो टिप्स, ये जो टिप्स आपको आ, मैं ये ये तो नहीं कहूँगा कि बेस्ट प्लास्टिक है, पर हाँ डिसेंट प्लास्टिक है और ये काफ़ी अच्छा है। इसके साथ कोई टिप्स नहीं आता ईयर टिप्स, तो अगर आपका ये टिप्स खराब हो गए तो आपको दूसरा earphone का टिप्स लेना पड़ेगा, नहीं तो बाजार में दूसरा टिप्स आपको लेना पड़ेगा, दूसरा पैर। क्वालिटी के हिसाब से ये अच्छा है, इसमें आता है अच्छा बेस आता है मेरे हिसाब से, आपका काम चला लेगा। और इसका प्राइस मैं आपको बताऊंगा, आप इसका प्राइस मैं आपको बताऊंगा, ये है एक सौ उनहत्तर रुपये। मैंने एक फ़ोन लिया, एक earphone लिया था और ये ऑलमोस्ट मैं दो तीन महीने से इस्तेमाल कर रहा हूँ और मैं दूसरा भी एक earphone लिया हुआ हूँ। अगर आपको अच्छा लगा तो ये ले सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर अच्छा लगा तभी लेना, नहीं तो मत लेना, ये कोई promotion video नहीं है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मैं कोशिश करूंगा और भी वीडियो लेने के लिए।
Thank you.